Welcome to all. आज हम Human Anatomy के मानव शरीर रचना के कुछ क्वेश्चंस करने जा रहे हैं जो आपके यूजीसी नेट और ycb exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेंगे। For more videos you can check description box of this video, so links are given there. तो देखिए first question, which organ breaks fat to produce cholesterol? कौन सा ऑर्गन है, कौन सा अंग है जो वसा को ब्रेक डाउन करता है और कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है? तो देखिए इसका आंसर होगा लीवर। तो लीवर क्या है, बाइल जूस सिक्रेट करता है जिससे कि फैट्स ब्रेक डाउन होते हैं। और यदि आपके क्वेश्चन आ जाए कि फैट्स का डाइजेशन कहाँ होता है तो उसका आंसर होगा small intestine. Colour blindness is due to recessive gene carried on. तो आपकी जो कलर ब्लाइंडनेस डिजीज़ है तो वो किसके कारण होती है? एक्स क्रोमोसोम में एबनॉर्मलिटी के कारण होती है। और देखिए ये मेल्स में ही होती है, हमेशा पुरुषों में ही होती है, लेकिन कैरियर फीमेल्स होती हैं, यानी कि ये बीमारी पुरुषों में होती है और इसकी वाहक स्त्रियां होती है एक्स क्रोमोसोम में। और इसी तरह से हीमोफीलिया डिजीज़ है वो भी एक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड है। और देखिए जेनेटिक डिसऑर्डर डिजीज़ है, तो कई बार क्वेश्चन आ जाता है which of the following is a genetic disorder, अनुवांशिक रोग कौन सा है, या फिर ऐसे आ जाता है which of the following is not a genetic disorder, तो उसमें तीन डिजीज़ अलग दे रखी होती हैं, एक जेनेटिक डिसऑर्डर दे रखा होता है। तो देखिए जेनेटिक डिसऑर्डर है जैसे थैलेसीमिया है, फिनाइल केटोनुरिया है, सिकल सेल एनीमिया है, सिस्टेटिक फाइब्रोसिस है, हीमोफीलिया है, कलर ब्लाइंडनेस है। तो ये तो है जीन म्यूटेशन के कारण। और जो क्रोमोसोम म्यूटेशन के कारण है वो है Down syndrome, Klinefelter's, Turner syndrome. तो देखिए जो सिकल सेल एनीमिया है इसमें एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो इससे एनीमिया हो जाता है, खून की कमी हो जाती है बॉडी में। और देखिए जो इम्पोर्टेंट है हीमोफीलिया डिजीज़ है इम्पोर्टेंट, तो हीमोफीलिया में क्या होता है, रक्त का थक्का नहीं जमता है और हीमोफीलिया एक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड है। उसके बाद डाउन सिंड्रोम है, जिसको मंगोलिज्म भी कह देते हैं, मंदबुद्धि, आंखें टेढ़ी होती है, जीभ मोटी होती है। अगर इसका रीज़न आ जाए तो इसका होता है trisomy of twenty first chromosome, तो ये ट्वेंटी फर्स्ट जो क्रोमोसोम है उससे रिलेटेड होता है। क्लिनफेल्टर सिंड्रोम है, ये क्या होता है, मेल्स में होता है, पुरुषों में होता है, और इसमें क्या एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम होता है। तो वैसे जो नॉर्मल ह्यूमन बींग्स हैं उनमें फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम होते हैं। ये क्वेश्चन आता है कि कितने क्रोमोसोम होते हैं ह्यूमन बॉडी में, फोर्टी सिक्स, लेकिन जो क्लिनफेल्टर सिंड्रोम है इसमें एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम होता है, इसलिए टोटल जो क्रोमोसोम है वो फोर्टी सेवन हो जाते हैं। टर्नर सिंड्रोम ये फीमेल्स में होता है और इसमें जो क्रोमोसोम होते हैं वो फोर्टी फाइव होते हैं। नॉर्मल में फोर्टी सिक्स होते हैं, लेकिन इस डिजीज़ की वजह से, टर्नर सिंड्रोम की वजह से फोर्टी फाइव क्रोमोसोम हो जाते हैं।
नेक्स्ट देखिए, which elements are essential for transmission of impulse in neurons और नर्व फाइबर्स। तो न्यूरॉन्स में आपको जो असेंशियल हैं एलिमेंट्स ट्रांसमिशन ऑफ इम्पल्स के लिए वो हैं सोडियम आयंस, क्लोराइड आयंस और पोटाशियम। नेक्स्ट देखिए, कैल्शियम के क्या फंक्शन है। Calcium is essential for construction of muscles. तो हमारी मांसपेशियां बनाने में कैल्शियम का काफ़ी रोल होता है। नेक्स्ट है zinc. Zinc is present in the cell throughout the body. हमारी बॉडी में जितनी सेल्स हैं सभी में जिंक प्रेजेंट रहता है। इट बूस्ट इम्यून सिस्टम. तो देखिए अभी कोरोना में जो डॉक्टर्स बता रहे हैं कि जिंक रिच डाइट लेनी चाहिए, तो जिंक क्या है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। और कल मैंने आपको बताया था कि विटामिन सी भी इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। तो जिंक और विटामिन सी है वो काफ़ी हेल्प करते हैं इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने में। और देखिए जो कंप्लीट सिलेबस के वीडियोस हैं उनका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ सभी Playlist का, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। And if you appreciate our effort, please like the video and share it. Thank you.